जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज से मैं एक नया सीरीज शुरू कर रही हूँ और ये सीरीज है भूमि संबंधित अधिनियम का। यदि आप जेपीएससी के प्रीलिम्स के सिलेबस को देखिए तो जेपीएससी के प्रीलिम्स के सेकंड पेपर में भूमि से संबंधित अधिनियम से 12 प्रश्न ऐसे होंगे जो पूछे जाएंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्थान रखता है ये सीरीज़ आपके प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारियों के लिए। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। यदि आप जेपीएससी के लिए कोर्स चाहते हैं और जेएसएससी के लिए कोर्स चाहते हैं तो धुरीना ऐप डाउनलोड कीजिए और वहां पर आपको फुल कोर्स मिलता है, सारे विषय पढ़ाए जाएंगे जो कि सिलेबस के अकॉर्डिंग होंगे और वहाँ झारखंड जीके मैं पढ़ा रही हूँ। यदि आपको झारखंड के करंट अफेयर्स के लिए मैगजीन चाहिए तो स्टडी विथ Smriti जो मैगजीन है आप वो लीजिए और वो मार्केट में अवेलेबल है। आज से हम लोग नया सीरीज जो शुरू किए हैं भूमि संबंधित अधिनियम, तो ये इसमें सबसे पहला आज का क्लास है और इसमें मैं आप लोगों को इसका परिचय दूंगी कि आखिर क्या रीज़न था कि इस तरीके के अधिनियम जो हैं वो झारखंड में बनाए गए और इसी के अंतर्गत आपको CNT act और SPT act और अन्य भूमि संबंधित अधिनियम पढ़ने हैं। मेरे बहुत सारे मित्र हैं जिनके लिए ये चैप्टर जो है वो उनके लिए सरदर्द बना हुआ है, क्योंकि यहाँ से जो धाराएं हैं और अध्याय हैं वो आपको थोड़ा समझना मुश्किल हो जाता है, याद करना टफ टफ हो जाता है। लेकिन बहुत सारे मेरे मित्र हैं जो इसको वरदान के रूप में लेते हैं। टफ क्यों होता है आपके लिए? क्योंकि इसमें बहुत सारे धारा और अध्याय पढ़ने हैं और थोड़ा कंफ्यूजन होता है, टफ वर्ड्स बहुत सारे होते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगी ये कि इस सीरीज़ के माध्यम से आपको उन सारे वैसे धाराओं के बारे में और ऐसे अध्यायों के बारे में जानकारी दूं जहां से प्रतियोगिता परीक्षा में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। आप कंटिन्यूअस इस सीरीज़ को फॉलो कीजिएगा और मैं हर एक दिन के गैप करके, क्योंकि जब आपको इस तरीके के वीडियो चाहिए जो कि आपके ज़रूरत को फुलफिल करता है तो थोड़ा सा वक्त लगता है इस तरीके के क्लासेस बनाने में। तो एक दिन गैप करके इसके मैं क्लास लूँगी और क्लास को मैं एक सीरीज़ के रूप में प्लेलिस्ट में डाल दूंगी ताकि आपको आसान होगा। जैसे मान लीजिए किसी दिन आप क्लास देख नहीं पाए तो प्लेलिस्ट में जा कर के वहाँ से क्लास आप देख सकते हैं। परिचय में आपको आज की क्लास में मैं आपको बताने वाली हूँ कि क्या इसका इतिहास रहा भूमि संबंधित अधिनियम का, आवश्यकता क्यों पड़ी झारखंड में इस तरीके के अधिनियम बनाने की, और CNT act जो है वो वो किस तरीके से तैयार हुआ झारखंड में। तो इस तरीके इसको मैं आज कराने वाली हूँ। चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं इसके बारे में कुछ डिटेल। आप सभी को ये बात पता है अच्छी तरह से कि झारखंड में अंग्रेजों का जो आगमन हुआ था ये हुआ था सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में। अंग्रेज झारखंड में आए, किस तरफ से आए थे? तो ये झारखंड में कोल्हान के तरफ से आए थे। और कोल्हान की तरफ से जब इनका इंटर हुआ झारखंड में तो यहाँ पर बहुत सारी जनजातियाँ थीं, लगभग बत्तीस प्रकार की जनजातियां जो हैं वो झारखंड में निवास करती हैं। तो इनसे भी उनका सामना होना था। लेकिन जब अंग्रेज झारखंड में आए थे कर वसूली के लिए तो उन्होंने मतलब देश के अन्य राज्यों में जहाँ पर उनका शासन था तो उसी लाठी से झारखंड के जनजातियों को भी वो हाँक रहे थे। मतलब कहने का मतलब है कि एक ही लाठी से वो सबको हाँक रहे थे। जबकि झारखंड में जो जनजाति हैं, वो शांति प्रिय जनजाति थे। उनको अपनी परंपराओं से, उनको अपनी संस्कृति से, अपने जंगल, ज़मीन, जल, इन सभी से बहुत ज़्यादा लगाव था और उनकी जीविका भी जो थी वो इसी पर आधारित थी। और उनकी परंपराएँ, उनकी संस्कृति से अगर कोई छेड़छाड़ करता तो वो विद्रोह करने पे उतारू हो जाते थे। लेकिन अगर कोई नहीं छेड़छाड़ करता है तो वो शांति प्रिय अपना आपस में वो लोग भाईचारे के साथ रहते थे। जब अंग्रेज़ झारखंड में आए तो वो जबरन वो कल वस, कर वसूलना शुरू किए और लगान इतना अधिक होता था कि दे पाना कभी कभी मुश्किल हो जाता था, क्योंकि कभी कभी मौसम उस तरीके की नहीं होती थी जिस कारण से फ़सल अच्छा हो। और झारखंड के मिट्टियों के बारे में आपको अच्छी तरह से जानकारी है कि लगभग नब्बे प्रतिशत भाग में लाल मिट्टी है और बहुत उपजाऊ नहीं होती है। तो कर जो अधिक होते थे और लगान मुश्किल हो जाता था जमा करना तो उनकी ज़मीन को नीलाम किया जाने लगा था। और जब ज़मीनें नीलाम की जाने लगी तो दीकुओं का आगमन झारखंड में ज़्यादा बढ़ गया था। जैसे कि दीकू होते थे झारखंड से बाहर के लोग, बिहार के, बंगाल के, उड़ीसा के लोग। अब वो झारखंड में आते थे और उनकी ज़मीनों को खरीदते थे और यहीं आकर के वो बस जाते थे और केवल बसते ही नहीं थे, जनजातियों के जीवन में वो हस्तक्षेप भी करते थे, उनकी परंपराओं में हस्तक्षेप करते थे, उनकी संस्कृति में हस्तक्षेप करते थे। और यही चीज़ जो थी वो जनजातियों को बर्दाश्त नहीं थी। तो बहुत बार समय समय पर दीकुओं के खिलाफ, अंग्रेज़ों के खिलाफ यहाँ पर विद्रोह हुए और उनकी ज़मीनों को भी छीना जाने लगा। और ये अब पहले जो किसान हुआ करते थे या ज़मींदार हुआ करते थे, अब वो मजदूर बनना शुरू हो गए। मजदूरी अब वो करने लगे इन्हीं दीकुओं के यहाँ या अंग्रेज़ों के यहाँ। तो ये चीज़ जो थी, उनकी स्थिति जो थी वो बहुत दयनीय होते जा रही थी। और अपनी स्थिति में सुधार के लिए या अपने ज़मीन को बचाने के लिए जो इनका विद्रोह हुआ था, तो उसके परिणाम स्वरूप अंग्रेज़ों ने क्या किया कि यहाँ पर कुछ भूमि संबंधित अधिनियम बनाए और उसी के अंतर्गत आपको CNT act और SPT act भी पढ़ना है। तो अब हम लोग थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं। देखिए, झारखंड में भूमि संबंधित अधिनियम, झारखंड में अंग्रेजों का आगमन कब हुआ था? तो ये हुआ था सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में। और किधर से हुआ था? तो ये हुआ था कोल्हान के तरफ से, जो कोल्हान का जो क्षेत्र है उधर से हुआ था, दक्षिण पूर्व के तरफ से। देखिए, झारखंड ने, झारखंड में जब कर वसूली की जा रही थी अंग्रेजों के द्वारा, उसके पहले इस तरीके से जबरन कर जो था वो ना तो मुगल वसूले थे और ना ही जनजातियों की जो अपनी शासन प्रणाली है, जैसे कि मुंडा शासन प्रणाली है, पढ़ा पंचायत है, मुंडा मानकी शासन प्रणाली है, मांझी शासन प्रणाली है, तो ये अलग अलग जनजातियों की शासन व्यवस्था प्राचीन काल में से चली आ रही थी। तो इन परंपराओं में भी इस तरीके से जबरन कर वसूली नहीं था और ना ही कोई, मतलब पहले जो राजा थे, जो जनजाति थे, वहाँ तो कर वसूली का कोई प्रावधान ही नहीं था। लेकिन जब मुगल का आगमन हुआ तो वो नजराना या मालगुजारी के रूप में लिया करते थे, लेकिन ये भी वैसा जब मतलब ये नहीं था कि हाँ ये फिक्स है और इतना करना ही है, लेकिन मालगुजारी ना देने के, ये माल, मालगुजारी या कर नहीं देने के कारण दुर्जन साल को जेल भी जाना पड़ा था और उनको कैद भी रखा गया था ग्वालियर के किले में। तो ये सब तो है इतिहास में, लेकिन अंग्रेज़ों ने जिस तरीके से कर वसूले और लगान में वृद्धि करना शुरू किया और जबरन जो वसूली करते थे और इनके ज़मीनों को नीलाम करके दीकुओं को दे रहे थे, तो ये जो घटना जो थी ये असहनीय रूप धारण कर रही थी। तो अंग्रेज़ों ने क्या किया कि सब अंग्रेज़ों ने नीलाम, लेकिन ये विरोध हो रहा था यहाँ पे झारखंड में जनजातियों के द्वारा। तो अंग्रेज़ों ने सबसे पहले 1824 ईस्वी में 1824 में पहली बार रैयतों के अधिकारों को उसने परिभाषित किया। अंग्रेज़ों ने सबसे पहली बार रैयतों के अधिकारों को कब परिभाषित किया? तो ये वर्ष था 1824 ईस्वी में। और उनके सुरक्षा का भी 1824 ईस्वी में जो परिभाषा थी उनके अधिकारों की, उसमें उन्होंने प्रावधान किया था। और लेकिन इसके बाद भी बहुत सारे ऐसे जबरन जो कर वसूले जा रहे थे या परंपराओं में जो हस्तक्षेप हो रहे थे, इस कारण से कोल विद्रोह हुआ और इसी का परिणाम स्वरूप विल्किंसन एक्ट बना। फिर बिरसा आंदोलन हुआ जिसका परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ आठ ईस्वी का छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम बना। बिरसा आंदोलन जो हुआ था अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में, धरती आबा जो कि बिरसा मुंडा जो थे उनके द्वारा किया गया था ये बिरसा उलगुलान। और 1900 ईस्वी में तो इनकी मृत्यु हो जाती है, लेकिन इनकी शहादत या इनकी मृत्यु जो थी वो बेकार नहीं गई। और अंग्रेज़ों को इस बात का एहसास हो गया था कि जब तक हम लोग कोई उस तरीके के उपाय नहीं निकालेंगे कि इनके भूमि से संबंधित इनको अधिकार नहीं मिलेगी और इनकी भूमि की सुरक्षा नहीं होगी, तब तक ये विद्रोह करते रहेंगे और हम लोग बेवजह इन सारे विद्रोह में परेशान होते रहेंगे। इनके विद्रोह को दबा पाना या शांत कर पाना कुछ दिनों के लिए तो संभव था, लेकिन हमेशा के लिए संभव नहीं था। तो बिरसा उलगुलान का ही परिणाम ये निकला कि अब अंग्रेजों ने क्या किया कि अंग्रेजों ने 1908 ईस्वी का जो CNT act है उसको लागू किया था, लेकिन 1902 ईस्वी से ही उसके कार्यक्रम जो थे वो शुरू हो गए थे, सर्वे कराने वाला ये सारी चीज़ें। तो अंग्रेजों के द्वारा जो सबसे पहला और बहुत ही सट मतलब स्ट्रॉन्ग जो कदम जो उठाया गया था ये वर्ष था अठारह सौ बासठ ईस्वी का। कब उठाया गया था? तो अठारह सौ बासठ ईस्वी में। तो इस समय में क्या हुआ था? तो अठारह सौ बासठ ईस्वी में हुआ था भुइहरी सर्वे। भुइहरी सर्वे कराया गया, जिसका नेतृत्व कौन कर रहे थे इस भुइहरी सर्वे का? ये थे बाबू राखल दास हल्दर। बाबू राखल दास हल्दर के नेतृत्व में अठारह सौ बासठ ईस्वी में भुइहरी सर्वे करवाया गया। अब इस कार्य में क्या किया गया था कि भुइहरी भूमि और मझीहस भूमि को इन्होंने चिन्हित करना शुरू किया कि कौन भुइहरी भूमि है, कौन मझीहस भूमि है, वो सारी चीजें। 1869 में भुइहरी सर्वे पूर्ण हो गया।
कब, अगर प्रश्न आपसे पूछ दिया गया कि अठारह ईस्वी में शुरू हुआ भूमि, भूहरी सर्वे कब समाप्त हुआ? तो 1869 में समाप्त हुआ। और 1869 में 2482 यानी कि दो गांवों का भूहरी सर्वे किया गया। कितने गाँव का भूहरी सर्वे हुआ? तो दो गाँव का भूहरी सर्वे हुआ और 1869 में छोटा नागपुर भूधृति अधिनियम आया। और देखिए समय समय पर कुछ एक्ट आए झारखंड में, क्योंकि अंग्रेज़ जो चाहते थे कि कुछ भूमि से संबंधित ऐसे प्रावधान हो कि जनजातियों की भूमि सुरक्षित रहे और या फिर इस तरीके के विद्रोह बार बार ना हो और उनको उनको उनके ज़मीन पर हक मिले। तो कुछ ऐसे प्रयास में ही एक और प्रयास हुआ था 1879 में और ये हुआ था Chota Nagpur land and tenant presidiate act. कौन सा एक्ट था? तो Chota Nagpur land and tenants presidiate act. फिर 1885 में बंगाल टेनेंसी एक्ट बना, लेकिन इसको झारखंड के विभिन्न क्षेत्रों में वो लागू नहीं किया गया, क्योंकि ऐसा प्रयास किया जाना था कि मौजावार सर्वे कराया जाए। तो इसके लिए इसको रोका गया और 1902 ईस्वी में मौजावार सर्वे शुरू हो गया, जिसके अंतर्गत खेवट और खतियान का भी निर्माण होना शुरू हो गया। खेवट बनने लगे, खतियान बनने लगे और जो सर्वे हो रहा था वो मौजावार सर्वे हो रहा था। CNT act का प्रारूप जो था वो किस वर्ष बनकर तैयार हुआ? तो 1903 ईस्वी में CNT act का प्रारूप तैयार हो गया और ये लागू कब हुआ? तो ये लागू हुआ 11 नवंबर 1908 ईस्वी को। कब? तो 11 नवंबर 1908 ईस्वी को CNT act जो था उसको लागू कर दिया गया था। फिर ये जो लागू हुआ CNT act वो किस किस भारत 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 परिषद अधिनियम 1892 ईस्वी की धारा पाँच के अंतर्गत गवर्नर जनरल की मंजूरी से इसको अधिनियमित किया गया था। प्रश्न यहाँ से भी बन सकता है कि भारत परिषद अधिनियम किस, के किस वर्ष की धारा पाँच के अंतर्गत गवर्नर जनरल की मंजूरी से अधिनियमित किया गया CNT act को। तो ये वर्ष हो गया अठारह सौ बानवे ईस्वी एटीन के। और इसका प्रारूप CNT act का प्रारूप ब्लू प्रिंट किसने तैयार किया था? तो CNT act का जो ब्लू प्रिंट था वो तैयार किए थे जे एच हॉफमैन ने। किसने तैयार किया था? तो जे एच हॉफमैन ने CNT act का ब्लू प्रिंट तैयार किया गया था। CNT act में कितने अध्याय हैं? तो इसमें अध्याय हैं 19, 19 अध्याय हैं CNT act में। और कितनी धाराएँ हैं? तो इसमें दो सौ इकहत्तर धाराएँ हैं। ये इमोजी मैंने इसलिए डाला है क्योंकि यही ये जो मैं बोल रही हूँ इतना इजीली कि इसमें उन्नीस अध्याय हैं और दो सौ इकहत्तर। <laughs> मुझे तो आप लोगों के कभी कभी कमेंट आते हैं तो मुझे हँसी भी आती है और आपकी समस्या मैं ज़रूर समझ सकती हूँ।
ये अध्याय है 19 और धारा दो सौ इकहत्तर जो है, यही जो है आपके लिए एक सरदर्द बनाओ। बाकी सब चीज़ तो आसान है जो मैं आज बता रही हूँ आपको। तो क्योंकि आपके मैसेज मुझे मिलते हैं ना कि मैम समझ में नहीं आ रहा है, तो फिर मैं बोलती हूँ कि मैं करा दूँगी। और मैंने भी जब पहली बार CNT act और SPT act पढ़ा था ना, तो मेरे लिए भी बहुत मुश्किल था। मैं आपको थोड़ा सा उसके कुछ आ, मतलब कुछ मेरी बातें हैं, कुछ यादें हैं इससे संबंधित, मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि मम्मी आई हुई थी मेरे यहाँ और मुझे आप लोगों के लिए CNT act के लिए नोट्स और आप लोगों के लिए क्लासेस बनाना था। मैंने क्लास ले ली है इसके पूरे, मैं फिर से ले रही हूँ और यहाँ पर इसीलिए क्लास ले रही हूँ कि मैं कोशिश करूँगी कि जो मैं समझ पाई हूँ CNT act को या SPT act को, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। और इसमें जो टफ वर्ड्स है ना, बहुत सारे ऐसे टफ वर्ड्स हैं जो कि मुझे भी समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है और मैं कोशिश करूँगी उसको भी क्लियर करने की, थोड़ा मेहनत तो लगेगा, लेकिन अगर नहीं हो पाता है ना तो मैं शब्दों से छेड़छाड़ नहीं करूँगी। जो है आपको वैसे ही याद रखने होंगे। मैं आपको बता दूँगी कि यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है, क्योंकि जब तक अगर कोई एक्ट है ना, उसके सारे उपबंध और उस एक्ट को आप सारे पूरे फुल तरीके से अगर आप नहीं पढ़ते हैं ना, चाहे वो भारत का संविधान ही क्यों ना हो, तो वो आपके लिए मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ भी वही है, जानकारी थोड़ा कम है किताबों में या फिर जहाँ जहाँ से ये कंटेंट मिलते हैं CNT act, उसी जानकारी के आधार पे ही क्लास मैं दूंगी, कोशिश अपने तरफ से एक पूरी करूँगी। तो मम्मी आई हुई थी, तो मम्मी को मैं बैठाती थी, मम्मी को पूरे समझाती थी कि देखो मम्मी ऐसे ऐसे ये एक्ट हैं, मम्मी को समझाती थी। मम्मी जब समझती थी फिर मुझे लगता था कि ना ये मैं आप लोगों को भी समझा सकूँगी। तो ये पहला प्रयास मम्मी को समझाने का था, मम्मी ने समझा, फिर मैं आप लोगों के लिए क्लासेस ले पाई। और ये फिर से मैं एक बार और करने वाली हूँ, तो अब तो मैं डायरेक्ट आप लोगों को पढ़ाऊँगी, मम्मी तो है नहीं यहाँ। तो अध्याय 19 है इसमें और इसके अंतर्गत धारा जो है ये दो सौ इकहत्तर धारा है CNT act में। अब थोड़ा आज हम लोग यहीं तक रहने देते हैं, कल इसके बारे में और डिटेल में जानेंगे। क्लास तो बहुत लंबा हो गया है और ये तो अब सीरीज़ ही पूरा चलेगा, तो आप सभी जो हैं इस सीरीज़ में बने रहिए, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। कोशिश करूँगी बहुत फनी तरीके से आपको ये सारी चीज़ें हैं जो है वो समझाऊँ और आसान बनाओ क्लास को। तो आज बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।